ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आज के इस वीडियो में जानेंगे एकमात्र ऐसे मंत्र के बारे में जिसका जाप करने से आपको पूरा रामायण पढ़ने जितना पुण्य मिल जाता है। रामायण हिंदू धर्म का सबसे पवित्र ग्रंथ है और इस ग्रंथ को पढ़ने से पुण्य की प्राप्ति होती है। यही वजह है कि कई लोग रामायण को जरूर पढ़ते हैं। हालांकि रामायण ग्रंथ बेहद ही बड़ा है और इसे पढ़ने में काफ़ी समय लग जाता है। अगर आप भी इस ग्रंथ को पढ़ने की इच्छा रखते हैं लेकिन आपके पास ये ग्रंथ पढ़ने के लिए समय नहीं है तो आप हमारे द्वारा ये बताया हुआ मंत्र का जाप करें हर रोज। ऐसा कहा जाता है कि इस मंत्र को पढ़ने मात्र से रामायण ग्रंथ को पढ़ने जितना पुण्य हासिल होता है। अगर आपके पास समय होता है तो हर रोज हम आपके लिए पाँच से सात मिनट का एपिसोड भी सुबह सुबह अपलोड करते हैं इस चैनल के माध्यम से, जो कि हर रोज आप रामायण का श्रवण कर सकें और आप पुण्य प्राप्त कर सकें, तो वहाँ से भी सुन सकते हैं। नहीं तो इस एक मंत्र का जाप करें, इससे आपके सभी अनिष्ट दूर होंगे। जी हाँ, वो मंत्र या श्लोक है आदिराम तपोवनादि गमनं हत्वा मृगं काचनम दैहि हरणं जटायुमरणं सुग्रीव संभाषणं बालिनिर्दलनं समुद्रतरणं लंकापुरी दाहनं पाश्चात्य रावण कुंभकर्ण हननम एतद्धि रामायणम। इस मंत्र का अर्थ है, यह मंत्र रामायण की संक्षिप्त कहानी है और इस मंत्र में कहा गया है कि श्री राम जी वनवास पर गए हैं और वहां पर उन्होंने स्वर्ण मृग का वध किया। रावण ने सीता जी का हरण धोखे से कर लिया और रावण के हाथों जटायु ने अपने प्राण गंवा दिए। श्री राम की सुग्रीव से मुलाकात हुई और ये मित्र बन गए, जिसके बाद राम जी ने बाली का वध किया। बाली का वध करने के बाद राम जी ने अपनी सेना के साथ समुद्र पार किया और लंकापुरी का दहन किया। इसके बाद रावण और कुंभकर्ण का वध किया। जी हाँ, इस श्लोक को सुनने मात्र से भी आपको फायदा मिलता है। ये श्लोक जो लोग पढ़ते हैं या फिर सुनते हैं उनको अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। यह मंत्र पूरी रामायण का सार है और इसे रोज पढ़ना लाभकारी होता है। इस मंत्र को पढ़ने से रामायण पढ़ने के बराबर पुण्य हासिल होता है और हर तरह के पाप और परेशानियों का नाश हो जाता है। इस मंत्र का जाप करने से मन को शांति हासिल होती है और मन सदा खुश रहता है। जिन लोगों को तनाव रहता है उन लोगों को इस मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। ये मंत्र पढ़ने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है और भगवान का आशीर्वाद हासिल होता है। कैसे करें मंत्र का जाप? इस मंत्र का जाप आप घर के मंदिर में बैठ करके करें और सुबह स्नान करने के बाद ही ये मंत्र पढ़ें। ये मंत्र पढ़ते समय आप भगवान श्री राम और हनुमान जी का नाम जरूर लें और इस मंत्र का जाप हो सके तो कम से कम ग्यारह बार जरूर करें। अगर हो सके तो आप इस मंत्र को दिन में एक सौ आठ बार जरूर पढ़ें और इस मंत्र को पढ़ते समय अपने सामने एक घी का दीपक जला लें, आपको काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी वहाँ से। क्या है रामायण ग्रंथ? जी हाँ, रामायण भगवान राम जी के जीवन पर आधारित ग्रंथ है और इस ग्रंथ में बताया गया है कि कैसे राम जी का जन्म हुआ था, उनकी शादी सीता माँ के साथ हुई थी, रावण ने किस तरह से छल के साथ सीता का हरण कर लिया था और सीता माँ को रावण से रिहा करवाने के लिए राम जी ने रावण से युद्ध किया था। इसके अलावा रामायण में हनुमान जी के बारे में भी वर्णन किया गया है। लेकिन रामायण से सीख क्या सकते हैं मुख्यतः हम सभी कि एक आदर्श पुरुष का क्या चरित्र होना चाहिए। अगर वो राजा है तो अपनी प्रजा के प्रति, अगर वो बेटा है तो अपने माता-पिता के प्रति, अगर वो पति है तो अपनी पत्नी के प्रति और बच्चों के प्रति क्या उनका दायित्व है और कैसे उसका निर्वाह किया जाए, इसी बारे में पूर्णतः व्याख्या मिलती है रामायण में। तो ज़रूर पढ़ना चाहिए हम सभी को। आज की वीडियो रही, ऐसी ही वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए वीडियो को, पसंद आया शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको सभी को मिल सके ये और ज़रूरत है। जुड़ेंगे हम आप सभी से नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें जय श्री राम, हर हर महादेव।